केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने गुरुवार को वित्त वर्ष 2024 और 25 के लिए अंतरिम बजट पेश किया है। इसी उपलक्ष्य में कैट के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीसी भरतिया से बातचीत की है। आइए डालते एक नजर। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा आज संसद में पेश किया गया वोट ऑन अकाउंट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन का प्रोग्रेसिव दस्तावेज है, जो देश के भविष्य के विकास का दर्शन कराता है। Confederation of all India traders के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीसी भारतीय ने अंतरिम बजट का स्वागत करते हुए कहा कि ग्यारह दशमलव एक लाख करोड़ रुपए का सबसे अधिक कैपेक्स देश के बाजार में बड़ा व्यापार लगेगा। वहीं लॉजिस्टिक कॉरिडोर बनाने तथा रेलवे के माल ढुलाई की अधिक सक्षम बनाने से माल की आवाजाही और अधिक सरलता से होगी, जिससे भी व्यापार में वृद्धि होगी। इससे देश भर के व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। तो वहीं ज्ञानेश्वर रक्षक ने इस बजट से फिलहाल सामान्य जनता को कुछ हासिल नहीं होने की बात करते हुए जुलाई में पेश होने वाले बजट से कुछ मिलने के आसार व्यक्त किए हैं।
कोई भी देश का बजट जो होता है, आर्थिक बजट, यह एक उस देश के साल में आने वाले ही जो कुछ प्रगति है, यानी जनता के हित में वो बजट के तरफ देखा जाता है। मगर आज ऐसा दिखा है कि ये बजट हमको एक सपना बता रहा है उन्नीस दो हज़ार सैंतालीस का। मुझे लगता है कि हम लोग तो आज वर्तमान में जी रहे हैं, तो वर्तमान में जीते वक्त यहाँ के छोटे व्यापारियों से लेके किसानों को, युवाओं को क्या हम लोग दे सकते थे? क्योंकि आम, आज किसान त्रस्त है, ये तो हरदम की हमारी बात है, मगर आज छोटे व्यापारी जीएसटी जैसे कानून के कारण आज अपने व्यापार को बंद कर रहा है। डीमार्ट जैसे बड़े-बड़े मॉल्स उसके स्पर्धा में आ चुके हैं और उस स्पर्धा को ये करने के लिए हमें कहीं तो भी तकलीफें हैं, उस तकलीफों के बारे में हम चाह रहे थे कि वो तकलीफें यहाँ इस पर चर्चा होगी। क्योंकि देखो, सपना बताना अच्छा है, आगे का भविष्य बताना अच्छा है, मगर आज वर्तमान में जीते हुए अगर मैं भूखा रह रहा हूँ तो मुझे कल मिलने वाले अनाज का कोई फ़ायदा नहीं है। तो ऐसा इस बजट के अंदर में कोई भी ऐसी बातें नहीं कही गई है, सिर्फ शब्दों के एक हेराफेर है। शब्द, क्योंकि हमारे यहाँ कैसे शब्द में बड़ी ताकत, तो वो शब्द तो एक अच्छा है, मगर तो भी देश चलाने वाले ये सरकार है, तो हमारी सरकार है, क्योंकि हमने उनको चुन के दिया है। तो हम आशा करते हैं कि बजट में वो चाहे चाहे कुछ भी बोले, मगर वो प्रत्यक्ष में, क्योंकि बजट में बोलने के बाद में वो प्रत्यक्ष में अलग ला सकते हैं। तो मैं आशा करता हूँ शासन से कि यहाँ के रोजगारों के बारे में, यहाँ के छोटे व्यवसायिकों के बारे में, यहाँ के किसानों के बारे में ये बजट के बाहर जाके शासन ने कुछ निर्णय लेना चाहिए, तो वो बहुत फायदे में रहेगा।
चुनाव आएंगे, चुनाव जाएंगे, उससे हमको कोई लेना देना नहीं है, मगर मेरा अगर व्यापारी जीता है, किसान जीता है, तो मेरा देश समृद्ध होगा। क्योंकि राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज ने बहुत एक अच्छी बात कही है। वो कहते हैं, गाव हा विश्वाचा नकाशा, गावावरून देशाची परीक्षा, गाव भंगता येईल अवदसा देशा माझी। इसका मतलब सिर्फ गांव गांव ही नहीं है, तो छोटे टप्पे में जो जो व्यवसाय है सब है, ये अगर भंग जाएंगे, ये अगर समाप्त हो जाएंगे, तो इस देश की उन्नति, इस देश की आर्थिक परिस्थिति कभी प्रगत नहीं हो सकती। तो मुझे लगता है कि इस बजट के अंदर में उसके बारे में सोचा गया नहीं है, मगर सरकार जरूर बजट के बाहर जाके इसके बारे में सोचेगी, ऐसी अपेक्षा करता हूँ।
तो वहीं भरतिया द्वारा कहा गया कि देश भर में अधिक निर्माण कार्य होंगे, जिसके चलते विभिन्न क्षेत्रों में नई आधारित सुविधाएं बनाने के लिए खर्च का उपयोग हो सकता है, जिससे बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा और उससे भी व्यापार में वृद्धि होगी। उन्होंने ये भी कहा कि उससे उत्पादन में वृद्धि होगी तथा यह खर्च उत्पादन को बढ़ावा देने और विभिन्न उद्यमों को समर्थन करने के माध्यम से व्यापार में वृद्धि की स्थिति में सुधार कर सकता है। इससे देश भर में व्यापार में वृद्धि होगी और वित्तीय तरलता बढ़ेगी।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण इन, इन्होंने जो है अंतरिम बजट जो है आज पेश किया है। हमारे साथ कैट के बीसी भरतिया जी है, उनसे हम जानते हैं कि क्या बताओगे इस बजट में क्या आ, नया बदलाव कुछ किया गया है। जिस तरह से हम देख रहे हैं कि टैक्स स्लैब है उस पर भी कुछ आ, मतलब चर्चा हुई है और जीएसटी को लेकर भी कहीं बदलाव नहीं दिखाई दे रहे। अब व्यापारियों के तौर पर आप क्या बताना चाहोगे?
देखिए, ये अंतरिम बजट है, इसमें बहुत ज़्यादा टैक्स को संबंधित फेर बदल को हाथ नहीं लगाया जाता है, क्योंकि टैक्स का असर साल भर चलता है और ये साल भर असर चलता है। जुलाई में नई सरकार आएगी, नया बजट आएगा, इसलिए उसको हाथ नहीं लगाते। इसका मतलब ये नहीं कि इसकी तरफ ध्यान नहीं दिया गया है। आप देखिए, दस हज़ार पच्चीस हज़ार तक का इनकम टैक्स को माफ़ करने की बात करती है, जो पुरानी डिमांडें चली आती थी उन्नीस सौ बासठ से, उसको मा, माफ़ करने की बात की है। इसी प्रकार से इन्होंने जीएसटी में ये ज़रूर कहा है कि भाई कलेक्शन बहुत अच्छा हो रहा है, तो निश्चित रूप से जीएसटी काउंसिल का विषय है, कलेक्शन अच्छा हो रहा है तो इसके बारे में भी कोई अच्छा निर्णय होगा, ये दिखता है। खास बातों को जो ध्यान में रखना है कि बिजली के बारे में solar roof top energy system जो इन्होंने लाया है, ये अपने आप में एक बहुत इनोवेटिव आइडिया है। इससे लोगों के खर्चा कम होगा, पर्यावरण अच्छा होगा, बिजली घर अपने आप धीरे धीरे कम होते चले जाएंगे और हम एक प्राकृतिक की तरफ आ जाएंगे। ये अपने आप में बहुत बड़ा एक हमारे लिए फ़ायदा है। 300 यूनिट तक के लिए उन्होंने बिजली माफ़ करने की बात की, कितना लोगों को फ़ायदा हो जाएगा। अधिकांश नीचे के वर्ग के लोग तीन सौ यूनिट से ज़्यादा एक महीने में नहीं इस्तेमाल करते, उनका लाभ हो जाएगा।
इन, इनका ध्यान कहाँ है? हमको ये ध्यान रखना है कि पूरा बजट दो हज़ार सैंतालीस जब हम हमारी आज़ादी की शताब्दी बनाएंगे, उस समय मेरा भारत कैसा रहेगा, इसकी तरफ फोकस किया है। इन्होंने गरीब, युवा, महिला, अन्नदाता, इसकी तरफ ध्यान दिया है। यानी किसी एक क्षेत्र को फोकस न करते हुए सर्वांगीण विकास की तरफ ये जा रहे हैं। जुलाई का बजट जो आएगा इतना अच्छा आएगा, ये जो सोच के हिसाब से, तो हमको जो जो तो हमको ऐसा लग रहा है कि इसमें नहीं हुआ, ये सब जुलाई में हो जाएगा।
बिल्कुल, तो कुल मिलाकर अंतरिम बजट को आप किस तरह से देख रहे हैं, सामान्य जनता को लेकर, व्यापारी, किसान और युवा?
देखिए, बजट ये एक डॉक्यूमेंट होता है सरकार की सोच का, और सरकार देश को कहाँ लेके जा रहा है, सरकार देश को कहाँ ले जाएगी, मेरा देश आगे क्या रहेगा, व्यापारी अपने आप को वैसे एडजस्ट करता है। एक बहुत अच्छा उज्जवल भविष्य हमको दिख रहा है इस बजट के माध्यम से।
धन्यवाद। तो हमने देखा कि ये अंतरिम बजट था और आने वाले जुलाई में जो बजट आएगा उसमें पूरा बजट जो है सभी के लिए होगा, सभी के सर्वांगीण विकास के लिए होगा, ऐसा बीसी भरतिया द्वारा कहा गया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.